रायपुर जिला खाद्य विभाग ने शुक्रवार शाम गोबरा नवापारा क्षेत्र के दो राइस मिलों में छापामार कार्यवाही की, जिसमें विभाग ने मौके से 2606 क्विंटल चावल व खंडा और 4810 क्विंटल धान जब्त किया है। मिली जानकारी के अनुसार क्षेत्र के शंकर राइस एंड पोहा मिल से 1904 क्विंटल चावल, 970 क्विंटल धान और 112 क्विंटल खंडा, जबकि श्री मोहिनी एग्रो से 3840 क्विंटल धान और 590 क्विंटल चावल जब्त करते हुए इन राइस मिल संचालकों के खिलाफ प्रकरण दर्ज किया है। बताया जाता है कि खरीफ विपणन वर्ष 2019-20 के अंतर्गत समर्थन मूल्य पर उपार्जित धान के निराकरण के लिए दो लाख नब्बे हजार तीन सौ छियालीस मीट्रिक टन धान जिले के संग्रहण केंद्रों में अभी भी शेष है। इस संबंध में 20 जून को अपर कलेक्टर द्वारा जिले के राइस मिलरों को इस संबंध में निर्देश जारी किया गया था। बावजूद इसके मिलरों द्वारा धान के उठाव में अपेक्षाकृत प्रगति नहीं लाई जा रही थी, जिसके चलते जिला खाद्य विभाग की टीम ने आकस्मिक जांच की कार्रवाई शुरू की, जिस पर वह कार्रवाई हेतु नवापारा के दो ऐसे राइस मिल पहुंची जहां का धान उठाव कस्टम मिलिंग कार्य हेतु काफी धीमा है। खाद्य विभाग की टीम ने इस राइस मिल में पहुंचकर धान व चावल की स्टॉक का मुआयना किया और निरीक्षण में राइस मिल द्वारा गलती पाए जाने पर धान व चावल जब्ती कर इसका प्रकरण बनाया। इस मामले में रायपुर जिला खाद्य अधिकारी अनुराग सिंह ने DNX media reporter Vishweshwar Hirwani से बातचीत में बताया कि नवापारा में शंकर राइस मिल व पोहा मिल एवं श्री मोहिनी एग्रो के कस्टम मिलिंग हेतु धान का उठाव अपेक्षाकृत कम किया जा रहा था, जिस पर कार्रवाई की गई। अपर कलेक्टर के आदेश की अवहेलना करने वाले मिलर्स पर आगामी दिनों में भी ऐसी कार्रवाई जारी रहेगी। इसी मामले में रायपुर राइस मिल एसोसिएशन के महामंत्री गिरधारी अग्रवाल ने जिला खाद्य विभाग की इस कार्रवाई को अनुचित बताया। उन्होंने कहा कि मिलर्स नुकसान सहकर भी कस्टम मिलिंग के लिए किए गए समझौते पर काम कर रही, ऐसे में उन पर कस्टम मिलिंग कार्य में तेजी लाने का दबाव बनाना गलत है। DNX TV के लिए नवापारा राजिम से विश्वेश्वर हिरवानी की रिपोर्ट।